Shakarpare तो बहुत खाए होंगे, पर इस तरह से नहीं बनाए होंगे। फ्रेंड्स, आज मैं आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ shakarpare की recipe. बिना चाशनी के हम ये shakarpare बनाएँगे और बहुत ज़्यादा खस्ता हमारे ये shakarpare बनकर रेडी होंगे। वीडियो शुरू करने से पहले आप सबसे मेरी छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपको मेरी आज की recipe अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, साथ में चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें जिससे मेरी हर आने वाली वीडियो को देखने में आपको आसानी रहे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की recipe बनाना। shakarpare बनाने के लिए सबसे पहले हम लेंगे एक मिक्सिंग बॉल और उसमें डालेंगे आधा कप sugar powder. चीनी को पीसकर मैंने उसका पाउडर बना लिया है। अब एक तिहाई कप मैंने इसमें डाला है देसी घी। घी की जगह पे आप ऑयल भी ले सकते हैं, वो आपकी अपनी चॉइस है। अब जितना हमने घी डाला है उतना ही पानी डालेंगे। तो एक तिहाई कप मैंने इसमें पानी डाल दिया है। अब सभी चीज़ों को अच्छे से फेंट लेना है। सभी चीज़ों को मैंने फेंट लिया है और एक गाढ़ा लिक्विड बनकर तैयार हो गया है। ये हमने मोयन बनाया है। shakarpare में मोयन का अहम रोल होता है, इसी से shakarpare खस्ता बनेंगे। अब इसमें हमने डालना है आटा। ये गेहूं का आटा है, तो दो कप मैं इसमें गेहूं का आटा डाल रही हूँ। आप चाहें तो मैदे से भी shakarpare बना सकते हैं। दो tablespoon सूजी डालेंगे। सूजी बहुत ज़्यादा नहीं डालनी है, पर डालें ज़रूर से। आप सभी चीज़ों को हमने अच्छे से मिक्स कर लेना है और एक टाइट डो हमने इसका बनाकर तैयार करना है। पहले हम मोयन में ही आटे को मिक्स करेंगे। ज़रूरत पड़ने पर हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करके इसका डो बनाएंगे। तो ये देखिए मैंने सभी चीज़ों को मिक्स कर लिया है, लेकिन डो हमारा अभी बिखरा बिखरा सा है, इसलिए इसमें थोड़ा सा पानी और ऐड करना पड़ेगा। पानी ऐड करने से पहले मैं इसमें दो तीन चीज़ें और ऐड करूँगी जो कि कम्प्लीटली ऑप्शनल हैं। अगर आप डालना चाहते हैं तो डालें, नहीं तो स्किप कर दें। दो tablespoon मैं डालूँगी इसमें सफ़ेद तिल और हाफ टी स्पून मैंने डाला है इलायची पाउडर। आप चाहें तो इसमें सौंफ का पाउडर भी डाल सकते हैं अगर आप खाना लाइक करते हैं। आप दोनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। दोनों चीज़ों के मिक्स हो जाने के बाद हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे। पानी बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, मैंने सिर्फ एक चम्मच पानी ही इसमें डाला है। अब अच्छे से मसलते हुए हमने इसका डो बनाकर तैयार करना है। हमने डो को बहुत ज़्यादा देर तक नहीं गूँथना है और डो को हमने टाइट ही रखना है। डो हमने बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं करना है, नहीं तो shakarpare खस्ता नहीं बनेंगे। तो डो मैंने बना लिया है। अब 10 से 15 मिनट का हमने इसको रेस्ट देना है। 10 से 15 मिनट के बाद हम इसको थोड़ा सा और मसल लेंगे। अब और घी, ऑयल या पानी हमने कुछ भी यूज़ नहीं करना है, बस सिर्फ इसको मसलना है। तो मैंने डो को मसल लिया है एक मिनट तक और अब हम डो को दो भागों में डिवाइड करेंगे और इनकी बॉल बना लेंगे। बॉल बनाकर सरफेस पर रखकर हमने इसको बेल लेना है। पहले तो हम हाथों से ही इसको थोड़ा सा फैलाएंगे, उसके बाद बेलन से रोल करेंगे। रोल करते हुए हमें ना तो ऑयल लगाना पड़ेगा और ना ही सूखा आटा लगाने की ज़रूरत है। बिल्कुल भी ये चिपकेगा नहीं, इजीली आप इसको रोल कर सकते हैं। तो हमने ना तो इसको बहुत ज़्यादा मोटा बेलना है और ना ही पतला रखना है। मीडियम थिकनेस हमने इसकी रखनी है। मैं आपको इसकी थिकनेस भी दिखाऊंगी। तो ये देखिए मैंने रोल कर लिया है।
अब हमने नाइफ़ की हेल्प से इसके किनारों को निकाल देना है, क्योंकि इसके किनारे जो है वो थोड़े से कटे फटे से हैं, इसलिए हम इनको पहले ही कट करके निकाल देंगे। उसके बाद हम इसको शेप्स में कट कर लेंगे। तो शक्कर पारे को आप कोई भी शेप दे सकते हैं, जो भी आपको शेप पसंद हो। डायमंड शेप दे सकते हैं, स्क्वायर शेप दे सकते हैं या फिर ट्रायंगल शेप में भी इनको कट कर सकते हैं। लेकिन मैं इनको डायमंड शेप देने वाली हूँ। पहले तो हम इस तरह से सीधे कट इसमें लगाएँगे और दूसरा कट हमने इस तरह से तिरछा लगाना है। ये देखिए, एक कट सीधा और दूसरा कट तिरछा लगाने से डायमंड शेप बनकर तैयार हो जाएगी। तो ये देखिए, डायमंड शेप के शक्कर पारे मैंने कट कर लिए हैं और इनकी थिकनेस देखिए, इससे मोटा या पतला हमने नहीं करना है। अब बारी आती है इनको फ्राई करने की। जब तक मैंने इनको कट किया तब तक हमारा ऑयल भी गर्म हो चुका है। पहले हम एक शक्कर पारा इसमें डालकर देखेंगे। तो ये देखिए, जैसे ही मैंने इसमें शक्कर पारा डाला है तो बबल्स उठना शुरू हो गए हैं, मतलब परफेक्ट हमारा ऑयल गर्म हो चुका है। अब थोड़े-थोड़े करके हम इसमें शक्कर पारे डालेंगे और बड़े ही ध्यान से हमने इसमें शक्कर पारे डालने हैं क्योंकि ऑयल बहुत ज़्यादा गर्म है। ऑयल का टेम्परेचर ना तो बहुत ज़्यादा लो होना चाहिए और ना ही बहुत ज़्यादा हाई होना चाहिए। मीडियम टू हाई टेम्परेचर पर हम इनको फ्राई करेंगे। अगर लो फ्लेम पर हम इनको फ्राई करेंगे तो ये बहुत ज़्यादा ऑयल को एब्जॉर्ब कर लेंगे और ये टूटने भी लगेंगे। जब इनको फ्राई होते हुए एक मिनट हो जाएगा तो हम स्पून की हेल्प से इनको थोड़ा सा चलाते रहेंगे। शुरू के दो मिनट तक हम इनको मीडियम टू हाई फ्लेम पर फ्राई करेंगे, लेकिन उसके बाद गैस का फ्लेम मीडियम कर देंगे ताकि ये अंदर तक कुक हो जाएँ। बढ़िया सा गोल्डन कलर आ जाने तक हमने इनको फ्राई करना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारे जो शक्कर पारे हैं वो बढ़िया से गोल्डन हो चुके हैं। अब हम इनको निकाल लेते हैं एक प्लेट में और सेकंड बैच को भी सेम तरीके से फ्राई करके तैयार कर लेना है। और ये देखिए कितना बढ़िया लाल कलर हमारे शक्कर पारे का आया है। आप चाहें तो इससे थोड़ा सा लाइट कलर भी रख सकते हैं, लेकिन मुझे ज़्यादा लाल कलर के शक्कर पारे बनाना और खाना पसंद है। और मैंने थोड़े से ये स्क्वायर शेप के शक्कर पारे भी बनाए हैं जो साइड से डो बच गया था। और बहुत ज़्यादा खस्ता हमारे ये शक्कर पारे बने हैं फ्रेंड्स, एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बहुत ज़्यादा पसंद आपको ये recipe आने वाली है। और जब भी आप ये recipe बनाएं अपने फीडबैक मेरे साथ ज़रूर ज़रूर शेयर करना। मैं फिर मिलूँगी एक और नई recipe के साथ। तब तक टेक केयर, बाय बाय।